Hi guys, welcome back to TriDev Investment Lab. तो गाइस मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं लेटेस्ट फाइव स्टॉक्स जिसमें कि आप Swing trade इंटरडे दोनों कर सकते हैं। अगर आप बाइंग करते हैं तो आपका टारगेट क्या हो सकता है और कब आप बाइंग कर सकते हैं, ये सारी कंफर्मेशन मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। आप हमारे वीडियो में एंड तक बने रहें सारी कंफर्मेशन के लिए। और गाइस इस तरह के स्टॉक्स मैं आपके साथ डेली डिस्कस करता हूँ। आप हमारे चैनल को विजिट करें और काफ़ी सारे स्टॉक्स भी आपको लेटेस्ट उधर मिलते रहेंगे। एक वीडियो मैंने पहले भी थोड़े समय दे रखा है, आप उधर जाकर देखें, आपको उसमें भी कन्फर्म और क्लियर डिटेल्स में आपको बताया है कि आप कब बाई कर सकते हैं। तो गाइज़ आपके लिए वो लेटेस्ट हो सकता है। आज का वो लेटेस्ट वीडियो ही मैंने आप अपलोड किया है, आप वहां से फोकस कर सकते हैं वो सारे स्टॉक्स को वॉच लिस्ट में ऐड करें। तो गाइज़ चलिए आज का भी देख लेते हैं क्या स्टॉक और जो अभी का रहा है फाइव स्टॉक्स मैं फिर से आपको देने वाला हूँ। चलिए देख लेते हैं बिना डाउट से। अगर कभी डाउट रही तो आप हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो गाइज़ फर्स्ट आप देख सकते हैं मैंने आपके सामने महाराष्ट्र स्कूटर का चार्ट लगा रखा है वन डे कैंडल के साथ। और अभी देखें तो गाइज़ यहाँ पे बुलिश कैंडल आज देखने को मिला। और लेकिन यहाँ पे थोड़ा फोकस करें तो आप एक चीज़ ये देख सकते हैं कि यहाँ पे एक रेसिस्टेंस था 5832 का, यहाँ से डाउन आया। लेकिन आप यहाँ पे ये देख रहे हैं 5552 का एक सपोर्ट भी यहाँ पे रहा, जो कि इसको भी ये ब्रेक करके नीचे की तरफ गया। सोच सकते हैं आप गाइस, इससे इसको ब्रेक करके इसको नीचे तक गया, लेकिन यहाँ से ज़्यादा नीचे नहीं जा पाया। हंड्रेड पॉइंट्स थोड़ा डाउन आया, लेकिन वापस से ये पुल बैक का सिनेरियो यहाँ से बनता नजर आ रहा है। तो गाइस यहाँ पे एक छोटा सपोर्ट इसने एक क्रिएट किया, उसके बाद फिर से रिवर्सल दिया। और आप देखें तो गाइस आज इसने जो क्लोजिंग दी है वो यहाँ पे जो सपोर्ट था उसको रेसिस्टेंस बनाता हुआ अभी नज़र आया है और इसके ऊपर तक भी ये प्राइस गया था, लेकिन क्लोजिंग अभी इसी के पास दी है। लेकिन अगर बात करें गाइस अगले दिन की बाइंग की, तो गाइस आप अगले दिन अगर बुलिश कैंडल मिलता है तभी आपको पोजीशन बनाना है, यानी कि इसमें बाइंग करनी है। आप रेसिस्टेंस के तौर पे गाइस यहाँ तक का आप एक टारगेट के तौर पे आप इधर तक का वेट कर सकते हैं, यानी कि जिस तरह का यहाँ से जो थोड़ा डाउन आने के बाद पुल बैक मिला है तो ये सिनेरियो अब तक जा सकता है। हो सकता है गाइस ये टारगेट जो मैंने आपको दिया है five thousand eight hundred twenty eight का, इसको भी ये ब्रेक कर सकता है। क्योंकि आप देखें थोड़ा पीछे चले गए और देखें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक रेसिस्टेंस था जिसके अनुसार यहाँ पे वापस आज का आज जो क्लोजिंग दी है, उसके बाद यहाँ से लगातार डाउन आया था और फोर थाउजेंड एटी नाइन का सपोर्ट लिया, उसके बाद फिर बड़ी रिवर्सल दिखी और ये जो हाई प्राइस नज़दीकी नज़र आ रहा था इसको ये ब्रेक करके इसको ऊपर निकला था। तो गाइस यहाँ पे नया एक क्रिएट किया था रेसिस्टेंस, वहाँ से थोड़ा डाउन आया एक कंसोलिडेशन के तौर पे, वापस से उसी रेसिस्टेंस को ब्रेक करके यानी कि टच करने के बाद रेस्पेक्ट करता हुआ फिर वहाँ से मूव किया और साथ ही साथ फिर से उसी रेसिस्टेंस पे गया। तो गाइस ये रेसिस्टेंस भी लगभग आप यहाँ देख सकते हैं वीक हो चुका है, मेजर रेसिस्टेंस आप बोल सकते हैं, दो बार टच किया है और यहाँ से डाउन आया है और फिर से आपको रिवर्सल मिल रही है। तो गाइस आपको इसमें हो सकता है इसको ब्रेक करके ऊपर की तरफ जा सकता है। तो अगले दिन अगर बुलिश कैंडल मिलता है और आज का जो हाई प्राइस रहा है five thousand five hundred sixty eighty six का, अगर इसको ब्रेक करके इसके ऊपर जब ट्रेड करता हुआ नजर आए, बुलिश कैंडल दिखे, तो आप उसमें बाइंग कर सकते हैं। आप चाहें तो कम क्वांटिटी के साथ ही स्टार्टिंग में एंटर करें। जिस तरह फिर से अगले दिन बुलिश कैंडल यानी कि प्राइजेस बनाता हुआ नजर आए तो आप और क्वांटिटी इसमें ऐड करते जाएं। 5828 का एक फर्स्ट टारगेट रख सकते हैं। अगर इसको ब्रेक करता है तो गाइस जो हाई प्राइस यहाँ पे अभी तक दिख रहा है 5941 का, एक आप इधर तक का भी रेसिस्टेंस के तौर पे गाइस टारगेट बना सकते हैं। हो सकता है इसको ब्रेक करके थोड़ा समय के लिए यहाँ तक आए और यहाँ से थोड़ा डाउन देखने को मिल सकता है। तो गाइस अगर बाई चांस बीरिश कैंडल नजर आता है तो यहाँ पे चांसेस अभी आपको यहाँ पे बीरिश आ चुका है, काफ़ी बड़े कैंडल के साथ नीचे तक आया है और छोटी कैंडल के बाद आपको यहाँ से रिवर्सल भी मिली है। तो गाइस यहाँ से अप के सिनेरियो ही बन रहे हैं, बीरिश के नज़र नहीं आ रहा है। अगर बाई चांस बीरिश आता है तो 5456 का जहाँ से सपोर्ट बनाकर रिवर्सल दिया है, इधर तक का वेट करें। अगर इसके नीचे जाता है तो फिलहाल किसे आप इग्नोर कीजिएगा। हो सकता है इधर नीचे अगर आता है तो वापस से जिस तरह से प्राइस बनाना शुरू हो नीचे आने के बाद, उसके बाद आपको इसमें पोजीशन बाइंग करते चले जाना है। चलिए मैं आपको वन वीक में कंफर्म करता हूँ कि आगे का टारगेट क्या हो सकता है अगर आप बाइंग करते हैं तो। तो गाइस वन वीक में लगातार जो है हायर हाई का सिनेरियो बन रहा है, देख सकते हैं आप, इधर से इधर का हाई बनाया, थोड़ा डाउन आया, सपोर्ट लिया, वापस से हाई गया, इसको भी ब्रेक करके नया हाई क्रिएट किया, डाउन आया और इसको भी ब्रेक करके फिर देख सकते हैं दोनों को ब्रेक करके नया हाई बनाया। तो गाइस यहाँ से फिर से आपको रिवर्सल मिले हैं, हो सकता है आपको इधर से अप के सिनेरियो मिल सकते हैं। गाइस वन वीक में देखें तो वन वीक में आपको अभी तो फिलहाल बीरिश का सिनेरियो नजर आ रहा है, बीरिश का नजर आया है, लेकिन वन वीक के साथ आप देख सकते हैं वन डे पे ज़्यादा फोकस करें। वन डे के अनुसार ही सेंटीमेंट चेंज होता है, तो वन डे में आपको वहाँ पे बुलिश कैंडल मिल रहे हैं। हो सकता है गाइस कम समय में ही आप अच्छी प्रॉफिट निकाल सकते हैं। तो गाइस यहाँ से अगर हो सकता है जो लोग इधर बाय किए होंगे उनको बड़ी प्रॉफिट भी मिल रही होगी, तो वो लोग एक मैं आपको यहाँ पे एक ही कैंडल में यानी कि एक, एक वीक के अंदर काफ़ी बड़ी आपको यहाँ पे डाउन भी दिखी, बीरिश कैंडल दिखा प्रॉफिट बुकिंग के तौर पे। यहाँ से सिनेरियो अब बुलिश के बनने शुरू हुए हैं, तो चांसेस आपको अगले दिन बुलिश के मिल सकता है, अगले वीक में आपको बुलिश का कैंडल दिख सकता है। तो अपनी जिस तरह से पूरा प्राइस आगे की ओर बढ़ता जाए आप क्वांटिटी उसमें ऐड करते जाएँ। चलिए गाइस नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं। अगर आपको कोई डाउट रही हो तो आप हमें कमेंट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लग रही तो गाइस वीडियो को लाइक करें। तो चलिए नेक्स्ट स्टॉक, जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने आपके सामने के एस बी लिमिटेड का चार्ट लगा रखा है। इसका वन डे कैंडल का फोकस करेगा इस तो आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा और बुलिश कैंडल देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर थोड़ा पहले नज़र डालेगा इस तो आप देख सकते हैं कि लगातार इसमें डाउन नहीं बल्कि अप के क्लियर सिनेरियो नज़र आ रहे थे और यहाँ पे कंसोलिडेशन के तौर पे भी स्टॉक देखने को मिला, थोड़ा डाउन आया और सपोर्ट लिया 1709 की, उसके बाद अप गया। सिग्नल आपको क्लियरली अप के मिले बन रहे यहाँ पे कंसोलिडेशन के पास पास जो रेसिस्टेंस बन रहा था इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, फिर से एक कंसोलिडेशन यहाँ दिखी और कंसोलिडेशन के साथ जो एक बना रेसिस्टेंस यहाँ पे ये आप देख सकते हैं कंसोलिडेशन के पास जो वन डे में एक रेसिस्टेंस बना 2277 का, इसको भी ये ब्रेक करके और आज का देखे तो काफ़ी बड़ा और बुलिश कैंडल दिखा है। तो ऐसा नहीं है गाइस कि अगले दिन आपको फिर से बीरिश और बड़े कैंडल के साथ वापस से नीचे आ जाएगा या फिर फिर से अगले दिन आपको बुलिश कैंडल मिलेगा और फिर ये 3000 का भी पार कर जाएगा। तो ऐसा नहीं है, आपको इतनी बड़ी जो मूव देखने को मिली है। इधर से जो लोग बाई कर रहे होंगे उनको लग रहा होगा कि एक कंसोलिडेशन के बाद एक जो रेसिस्टेंस था इसको ब्रेक कर सकता है। तो गाइस ये रेसिस्टेंस हिट करने के बाद थोड़े समय के लिए यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग के तौर पर नजर भी आया है स्टॉक्स, उसके बाद इसको ब्रेक किया है और काफ़ी गैप अप आप यहाँ पर फोकस करें तो आपको क्लियरली दिखेगा गाइस। आप देख सकते हैं इसके बाद कहाँ प्राइस आकर इसने क्लोजिंग दी थी और उसके बाद ओपनिंग जो दी है कितनी ऊपर गैप अप, जो कि पिछले कैंडल को भी ब्रेक करके इसके ऊपर ओपनिंग दी है। तो गाइस यहाँ से सिनेरियो बन सकते हैं आपको अगले दिन थोड़े समय के लिए बीरिश का हो सकता है या फिर छोटे समय के लिए आपको छोटा बुलिश कैंडल भी दिख सकता है। तो आप अगले दिन थोड़ा फोकस बनाए रखें, अगर चांसेस आपको मिलते हैं बुलिश के तो आप इसमें अपनी पोजीशन बाइंग कीजिएगा, जो कि हाई प्राइस 2762 का जो रहा है आज का कैंडल का, अगर इसको ब्रेक करता है तभी मैं आपको रिकमेंड करूंगा इसमें बाइंग करने के लिए, क्योंकि गाइस जो लोग इधर बाई किए होंगे उनको एक बड़ी प्रॉफिट भी मिल रही होगी। एक दिन के अंदर गाइस 500 का मूव्स आप समझ सकते हैं काफ़ी बड़ा होता है। तो थोड़ा डाउन आया है, सॉरी गाइस थोड़ा डाउन आ सकता है अगले दिन, क्योंकि गाइस इतनी बड़ी मूवमेंट हुई है तो कुछ लोग तो प्रॉफिट बुकिंग करना भी चाहेंगे। जो लोग आए शायद आप भी इधर बाई किए होंगे तो इधर अपना प्रॉफिट बुकिंग करना चाहेंगे, या फिर तो गाइस अगले समय के लिए मूव वेट करना चाहेंगे। तो गाइस थोड़े समय के लिए मैं भी रिकमेंड करूंगा, अगर थोड़ा डाउन आता है तो आप कुछ क्वांटिटी प्रॉफिट बुकिंग के तौर पे निकाल दें, या फिर कुछ क्वांटिटी के साथ ही आप अगले समय के लिए होल्ड करें। तो गाइस अगले दिन अगर बुलिश कैंडल दिखता है और ये 2761 के ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आता है तभी आप इसमें मैं रिकमेंड करूंगा आप बाइंग करें। अगर डाउन का सिनेरियो की अगर बात करें गाइस तो ये कैंडल का जो हाफ तक का आप रख सकते हैं, फाइव, फाइव हंड्रेड पॉइंट्स लगभग आज अप मूव हुआ है। तो गाइज आप लगभग 2550 तक का एक आपको सपोर्ट रखना चाहिए। अगर डाउन आता है तो आपको इधर तक का वेट करना चाहिए 2550 का। अगर यहाँ से नीचे जाता है तो फिलहाल किसे आपने इग्नोर कीजिएगा, लेकिन हो सकता है थोड़ा डाउन आने के बाद इतना बड़ा जो मूव दिखा है तो थोड़ा डाउन आने के बाद आपको इधर टच करे, या फिर थोड़े नीचे ऊपर से ही इसको बिना टच किए इसके ऊपर से ही जब प्राइस इसमें बनाना फिर से शुरू हो, ऐसा जब एक कैंडल को ब्रेक करके ऊपर से सेकंड कैंडल फिर थर्ड कैंडल, इस तरह से अगर प्राइस इसमें बनाना शुरू होता है तो उस तरह से आप क्वांटिटी और ऐड करते जा सकते हैं इसमें। चलिए मैं आपको टारगेट कंफर्म कराता हूँ। तो गाइस टारगेट अगर आप इधर बाई करते हैं तो एक रख सकते हैं रेसिस्टेंस के तौर पे गाइस अभी एक नज़र आ रहा है 2762 का, जो कि आज का हाई प्राइस रहा है। अगर इसको ब्रेक करता है तो गाइस एक बड़ी टारगेट भी आपको हाथ लग सकती है। चलिए मैं आपको वन वीक पे कंफर्म कराता हूँ। तो गाइस देख सकते हैं कि लगातार वन वीक में लगातार हायर हाई के सिनेरियो देखने को मिल रहे हैं। थोड़ी कंसोलिडेशन, फिर से मूव अप का, यहाँ पे फिर से कंसोलिडेशन, और आप देख सकते हैं वन वीक में जो है लगातार थ्री वीक से बुलिश कैंडल, और इस वीक का आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा और बुलिश कैंडल देखने को मिला है। तो चांसेस अभी आपको अप के भी वन वीक में क्लियर हो रहे हैं और वन डे में भी आपको कंफर्म सिग्नल मिल रहा है, तो आप फोकस बनाए रखें। तो चलिए सेकंड टारगेट जिस अनुसार ये आगे बढ़ रहा है गाइस, लगभग गाइस यहाँ पे देख सकते हैं तो ये 500 पॉइंट्स अप जाने के बाद थोड़ा डाउन का सिनेरियो रेगुलर इधर दिखता हुआ नजर आया है। उसी अनुसार देखें तो लगभग 5 पॉइंट्स अप जा चुका है, थोड़े समय के लिए यहाँ डाउन अगले दिन मिल सकते हैं, तो आप थोड़ा फोकस बनाए रखें। मैंने आपको बताया रेसिस्टेंस 2761 का, अगर इसको ब्रेक करके इसको ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आया तभी आपको इसमें अपनी पोजीशन बाइंग करनी है। तो ये नेक्स्ट टारगेट के तौर पे आप रख सकते हैं two thousand three thousand two hundred का। अगर यहाँ तक आता है गाइस तो जिस तरह से यहाँ पे रेसिस्टेंस हिट करने के बाद थोड़ा रिस्पेक्ट करता है, थोड़ा बीरिश कैंडल या फिर थोड़ा कंसोलिडेशन दिखता है, तो आपको थोड़ा वेट करना चाहिए। उस तरह से आप भी यहाँ पे भी वेट करिएगा अगर इधर तक आता है तो। और उसके बाद अगर इसको ब्रेक करके इसके ऊपर ट्रेड करता हुआ जब नज़र आए तो इसमें आप अपनी बाइंग फिर से कर सकते हैं या फिर और क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं अगर आप बाइंग किए हैं तो, या फिर चाहे तो आप उतना ही क्वांटिटी के साथ नेक्स्ट टारगेट के लिए होल्ड कर सकते हैं। तो गाइस इसको ब्रेक करता है तो एक बड़ी टारगेट भी आपके हाथ लग सकती है। आप लगभग गाइस एक टारगेट 3600 का रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट स्टॉक को देख लेते हैं। गाइस अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो आप हमें कमेंट कीजिएगा और इसे वॉच लिस्ट में ऐड ज़रूर करें, एक बार खुद से भी एनालाइज कर लें बाइंग से पहले, आपके लिए ज़्यादा बेटर हो सकती है। तो चलिए गाइस नेक्स्ट स्टॉक, जैसा कि मैंने आपके सामने मिंडा कॉर्पोरेशन लिमिटेड का चार्ट लगा रखा है, वन डे कैंडल के साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे डोजी टाइप, वो भी काफ़ी क्लियर जो है बुलिश कैंडल का दिखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं काफ़ी अप तो भी गया था, काफ़ी डाउन भी है स्टॉक प्राइस आया था, लेकिन इसने क्लोजिंग जो दी है वो बुलिश कैंडल के साथ ही दी, यानी कि यहाँ पे बायर्स भी हावी नज़र आ रहे हैं, यानी कि गाइस यहाँ से अप के सिग्नल्स क्लियर हो सकते हैं, अगले दिन आपको बुलिश के सिनेरियो मिल सकता है। क्योंकि गाइस एक देख सकते हैं आप यहाँ पे कि बड़ी वॉलेटिलिटी एक तरह से देखने को मिली और कंसोलिडेशन भी आप कह सकते हैं कि रेगुलर थोड़ा डाउन आ रहा था, फिर से अप जा रहा था, डाउन अप डाउन का रेगुलर सिनेरियो देखने को मिला और एक कंसोलिडेशन के तौर पे यहाँ बनता हुआ नजर आया टू टू नाइन्टी फाइव और ये टू सिक्सटी एट के बीच में रेगुलर जो है स्टॉक प्राइस लगभग टू मंथ से इसमें चलता हुआ नजर आया। उसके बाद थोड़ा बड़ा मूव देखने को मिला है। उसके बाद भी आप देखेगा तो मूव तो अप गया, लेकिन ज़्यादा भी का कुछ अप नहीं देखने को मिला। एक यहाँ पे रेसिस्टेंस 314 पे क्रिएट होकर के थोड़ा डाउन वापस आ गया और डाउन आने के बाद फिर से देखते जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे क्लियर किया कि एक जो कंसोलिडेशन का जो रेसिस्टेंस बन रहा था उसके बाद इसने यहाँ से मूवमेंट शुरू की बुलिश का, और यहाँ आज जो है बीरिश नहीं बल्कि बुलिश कैंडल दिखा है, ये डोजी टाइप कैंडल दिखा है। तो अगले दिन का अगर मूवमेंट की अगर बात करेगा इस तो मैं आपको लगभग एक रिकमेंड करूंगा यहाँ तक का एक छोटा गाइस यहाँ पे बनता हुआ नज़र आ रहा है रेसिस्टेंस, आप देख सकते हैं टू था, ए, टू हंड्रेड नाइन्टी एट का। अगर इसको ब्रेक करके इसके ऊपर जब ट्रेड करता हुआ नजर आए तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा बाइंग के लिए। लेकिन फिर भी अगले दिन अगर बुलिश कैंडल नज़र आता है और थोड़ा ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आता है, बुलिश कैंडल थोड़ा देर बनाता हुआ नजर आता है, प्राइस बनाता हुआ नजर आता है, तो आप इसमें अपनी बाइंग कम क्वांटिटी के साथ अपनी पोजीशन बाइंग कर सकते हैं, अपनी इसमें एंट्री बना लें। जिस तरह से आगे की ओर बढ़ता हुआ जाता है और क्वांटिटी आप इसमें ऐड कर सकते हैं।
तो गाइस 298 का एक कंफर्मेशन मैंने आपको कंफर्म किया है। अगर ये इसको जो कि ये सपोर्ट जिस पे आज आपको बुलिश कैंडल दिखा है, अगर उस अगले दिन इसको ब्रेक करके डाउन की तरफ बढ़ता है, 294 को अगर डाउन बीरिश कैंडल देता है इसको ब्रेक करके डाउन की तरफ, तो आप इसे फिलहाल इग्नोर कीजिएगा। लेकिन यहाँ चांसेस अभी आपको बुलिश के मिल रहे हैं, आप यहाँ पर थोड़ा फोकस बनाए रखें। 314 का एक टारगेट आप रख सकते हैं। मैं आपको वन वीक में टारगेट कंफर्म कराऊँ तो गाइज एक टारगेट आप अगर इधर से निकलता है तो गाइज ये टारगेट जो है 338 तक भी जा सकता है। फिलहाल इस गाइज यहाँ तक का आप वेट करें, अगर इसको ब्रेक करता है तो एक नई टारगेट भी आपको मिल सकती है। वन वीक में अगर बात करेंगे तो वन वीक में फिलहाल अभी आपको यहाँ पे बियरिश कैंडल नज़र आ रहा है, लेकिन वहाँ से सेंटीमेंट जो है आपको वहाँ पे बुलिश का शुरू हो चुके हैं। चांसेस आपको अगले दिन बुलिश का भी मिल सकता है, तो आप फोकस बनाए रखें। चलिए नेक्स्ट स्टॉक को देख लेते हैं। सॉरी गाइस, तो नेक्स्ट स्टॉक आप देख सकते हैं, मैंने आपके सामने जो है बलरामपुर चीनी मिल्स का जो है चार्ट लगा रखा है। वन डे कैंडल के साथ इसको फोकस करेगा इस, तो आप देख सकते हैं क्लियर जो है बुलिश कैंडल मिल रहा है, जो कि पिछले दिन आपको बीरिश कैंडल दिखा था। लेकिन आप देख सकते हैं कि इसमें काफ़ी बड़ी वॉलेटिलिटी भी रेगुलर देखने को मिली। थोड़ा आप जाने के बाद डाउन के सिनेरियो रेगुलर मिलते नजर आए हैं। उसी अनुसार देखेगा इस तो यहाँ पे एक रेसिस्टेंस भी क्रिएट किया है और इसके ऊपर ही आशीष ने क्लोजिंग दी है, जो कि रेगुलर जो है इसमें थोड़ा वीक ऊपर देखने को मिल रहा था, यानी कि हाई प्राइस जिस जो भी कैंडल आपको देखने को मिला रेसिस्टेंस पे, उसका हाई प्राइस रेसिस्टेंस के ऊपर क्लोजिंग था। लेकिन ये जो है क्लोजिंग ही आज का कैंडल जो देखने को मिल रहा है वो रेजिस्टेंस के ऊपर देखने को मिल रहा है। तो सिनेरियो वाइज अगले दिन आपको बुलिश के हो सकते हैं, क्योंकि सेंटीमेंट भी आपको वन डे में कंफर्म बुलिश का मिल रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बड़ी कंसोलिडेशन का सपोर्ट यहाँ पे मिला 381 का, थोड़ा डाउन आया लेकिन वहाँ से भी ज़्यादा नीचे नहीं गया। वन कैंडल डाउन आने के बाद फिर से रिवर्सल ही दिखे, वहाँ पर सपोर्ट आने के बाद थोड़ा फिर से आपको डाउन के सिनेरियो नजर आया था, लेकिन यहाँ से फिर से आपको सिनेरियो अप के दिख रहे हैं। तो गाइज मैं आपको फोकस करने के लिए कहूँगा अगले दिन बुलिश कैंडल के साथ, अगर बुलिश कैंडल अगले दिन मिलता है तो आप अपनी बाइंग करें, या फिर अगर बाई चांस बीरिश कैंडल नज़र आता है तो इधर तक का आप वेट करें, 395 का आप वेट करें। हो सकता है अगर डाउन आता है जिस अनुसार से ये नज़र आ रहा है, थोड़ा आप जाने के बाद वापस से डाउन, अगर 395 तक अगले दिन अगर वापस से डाउन मिलता है तो आप वेट करें। इधर आना है और इधर से अगर प्राइस बनाना शुरू होता है तो आप इधर से भी बाइंग करना शुरू कर सकते हैं। कुछ कुछ क्वांटिटी के साथ इंटर करते जाएं आगे की ओर। एक टारगेट गाइस 407 का रख सकते हैं। अगर इसको ब्रेक करता है तो गाइस, या फिर अगले दिन बुलिश कैंडल देता है तो 410 का मैं आपको एक इसका बाइंग प्राइस कंफर्म कराऊंगा। अगर 410 को ब्रेक करके इसके ऊपर अगर ट्रेड नज़र आता है करता हुआ बुलिश कैंडल साथ, तो आप इसमें बाइंग कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं टारगेट वन वीक में क्या हो सकता है।
तो गाइज अगर टारगेट की बात करें तो एक टारगेट प्राइस आपको लगभग यहाँ पे बनती नजर आ रही है 414 की। अगर यहाँ तक आने के बाद इसको ब्रेक करता है तो गाइस चांसेस आपको अप भी जा सकता है, लेकिन फिलहाल के लिए नॉर्मली एक टारगेट आपको यहाँ का रखना चाहिए। हो सकता है गाइस अगले समय में यानी कुछ समय में 421 के टारगेट को ये ब्रेक करे या फिर यहाँ आने के बाद थोड़े समय के लिए डाउन दिखे। तो गाइस आपको पैनिक नहीं होना है, थोड़ा वेट करना है, क्योंकि कंफर्म जो है अभी आपको वन वीक में बुलिश का सिनेरियो नजर आ रहा है और वन डे में भी कंफर्म आपको बुलिश के दिख रहे हैं। तो 421 का वेट करें, अगर इसको ब्रेक करता है तो 441 तक का आपका टारगेट मिल सकता है। अगर गाइस हो सकता है यहाँ आने के बाद थोड़ी कंसोलिडेशन करे, उसके बाद फिर से अगर मूवमेंट आपको बुलिश का दिखे तो आप लगभग यहाँ तक का वेट कर सकते हैं। एक टारगेट 495 तक भी दिख रही है। तो गाइस यहाँ पे काफ़ी कंसोलिडेशन के बाद और थोड़ी बड़ी वोलेटिलिटी के साथ साथ ये जो है ऊपर की तरफ मूव करना शुरू किया है, तो आप इसमें अपनी फोकस बना सकते हैं, बाइंग कर सकते हैं, वॉच लिस्ट में ऐड ज़रूर करें। चलिए नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं। तो गाइस अगर आपको कोई दिक्कत हो रही हो, प्रॉब्लम हो अगर बाई करने में, तो आप हमें कमेंट कीजिएगा। वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करें। तो चलिए गाइस वन वीक में देख सकते हैं अडानी पावर का, जो कि ये जो है आपको आज बुलिश कैंडल दिया है। थोड़ा सा मैं अगर पहले फोकस करेगा तो लगातार इसमें डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा था, देख सकते हैं लगातार इसमें बड़ी डाउन देखने को मिली। टू थर्टी सेवन का जो है इसने एक सपोर्ट बनाया, उसके बाद आप देख सकते हैं इसका मूवमेंट जो कि एक ही दिन में काफ़ी अप गया, nine point three one percent का अप बनाया। यहाँ से बन रही है कि ये रेसिस्टेंस टारगेट प्राइस के तौर पे 248, एक इधर 255 पे बन रहा था गाइस, इसको ब्रेक करके निकला और यहाँ पे एक नया रेसिस्टेंस इसने क्रिएट किया था, ये 262 का। थोड़ा डाउन आया तो गाइस रेसिस्टेंस बनाते हुए जैसे कि मैंने आपको बताया है थोड़ा डाउन की सिनेरियो देखने को मिलते हैं, तो प्रॉफिट बुकिंग के तौर पर ही कर सकते हैं गाइस। एक दिन के अंदर इतनी बड़ी मूवमेंट के बाद कुछ लोग अपनी प्रॉफिट बुकिंग किए, थोड़ा डाउन आया, लेकिन आप फिर से देख सकते हैं नया सपोर्ट इधर 253 पे क्रिएट किया और फिर से बड़ी मूवमेंट दिखी दो कैंडल्स के साथ, ये रेसिस्टेंस को भी ब्रेक किया और यहाँ पे एक नया रेसिस्टेंस क्रिएट किया है। लेकिन गाइज आप ये एक चीज़ फोकस कर सकते हैं कि ये अभी रेसिस्टेंस यानी कि हाई प्राइस का जो नज़दीकी में वन डे में नज़र आ रहा है, यहाँ पहुँचने में अभी इसको टाइम है और वापस यहाँ से बुलिश का सिनेरियो दिख रहा है। तो गाइज अगले दिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा 275 के ऊपर यानी कि जो रेसिस्टेंस प्राइस है इसके ऊपर जब ट्रेड करता हुआ नज़र आता है, थोड़ा देर बुलिश कैंडल के साथ उधर वेट करता है, तो आप अपनी कम, कम ही क्वांटिटी के साथ आप अपनी इसमें अपनी पोजीशन ज़रूर बनाएं। अगर उसके बाद फिर से आपको प्राइस बनाता हुआ नजर आता है तो और क्वांटिटी आप ऐड कर सकते हैं। चलिए तो जो है इसका हाई प्राइस के साथ जो इसका रेसिस्टेंस नज़र आ रहा है वो 282 का नज़र आ रहा है। यहाँ तक आपको हो सकता है एक से दो दिन के अंदर या फिर एक ही दिन के अंदर आपको मिल सकती है। लेकिन फिलहाल गाइस अगर बात करें वन वीक में देख लेते हैं इसका सिनेरियो क्या हो सकता है और इसका टारगेट भी क्या हो सकता है आगे की ओर बढ़ता है। तो गाइस सिनेरियो जो है वापस से इसमें बुलिश के शुरू हो गए हैं। अडानी पावर जो कि आप देखते हैं रेगुलर हायर हाई का सिनेरियो बनाता हुआ यहाँ पे एक रेसिस्टेंस क्रिएट किया, थोड़ा डाउन आया और दो दिनों के सॉरी गाइस टू वीक्स की कंसोलिडेशन भी आपको यहाँ पे दिखी। उसके बाद फिर से आपको वन वीकली में आपको दो वीक से बुलिश कैंडल दिख रहा है। तो गाइस चांसेस अभी आपको बुलिश के मिल रहे हैं, लेकिन आप थोड़ा फोकस बनाए रखें। यहाँ पे एक रेसिस्टेंस था, यहाँ पे थोड़ा इसने क्लोजिंग दिया है, तो अगले दिन अगर बुलिश कैंडल मिलता है तभी आप इसमें बाइंग करें, मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कंफर्मेशन के लिए। उसके गाइज फुल्ली कंफर्मेशन के लिए आप एक रेसिस्टेंस 282 का आप रख सकते हैं। अगर इसको ब्रेक करता है तो नेक्स्ट टारगेट तक का आप वेट करें गाइस। एक टारगेट प्राइस इधर तक का रख सकते हैं, 303 का आप रख सकते हैं। अगर इसको भी ब्रेक करता है तो गाइज आप नेक्स्ट टारगेट के लिए प्लान कीजिएगा, जो कि आपके सामने 360 का दिख रहा है। तो गाइज आपके सामने यहाँ तक का टारगेट दिख रहा है, चांसेस आपको यहाँ तक जा सकता है। इसका ऑल टाइम हाई प्राइस की बात करें गाइज तो 432 का है, उसके बाद रेगुलर डाउन आया है। तो यहाँ से भी आपको सिनारियो बुलिश के नज़र शुरू हुए हैं बनने, अब ये जा सकता है, आपको थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन ये आपको बड़ी प्रॉफिट दिला भी सकता है। तो गाइज आप अपनी फोकस बनाए रखें, वॉच लिस्ट में ऐड करें, बाई करने से पहले एनालाइज जरूर करें। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट करें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें गाइज, और नए लेटेस्ट वीडियो में आपके साथ डेली डिस्कस करता हूँ। आप हमारे चैनल को विजिट करें और नए नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। Thanks guys.